जय हिंद दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लेखपाल भर्ती 2020 के बारे में लेटेस्ट जानकारी जो कि आपके सामने कोरोना के चलते ही जारी की गई है और ये बड़ी खुशखबरी आपके लिए साबित होने वाली है, इसलिए आप इस वीडियो को देखते रहिए। मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी प्रूफ के साथ देने वाला हूँ ताकि आपके मन में इस जानकारी को लेकर के कोई डाउट न रहे। पर उसके पहले दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हो कि मैं प्रत्येक वीडियो के अंदर आपको एक जीके का क्वेश्चन पूछता हूं और जिसमें दो कैंडिडेट सबसे पहले उसका राइट आंसर देते हैं उन्हें मैं पचास रुपये का पेटीएम करता हूं। बट पेटीएम आपको कंप्लीट रूप में तब मिलेगा जब आप लगातार आने वाली दस वीडियो के ऊपर आंसर करोगे। बाकी की नौ वीडियो के ऊपर आप सबसे पहले आंसर करते हो कमेंट या नहीं वो मैटर नहीं करता, बट आपको उनका भी आंसर करना होगा। अब चलिए, आपने इसकी जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो जान ली है। अब मैं यहाँ पर आपको जो आज का इस वीडियो का क्वेश्चन है वो दिखा देता हूँ। तो आपका सवाल है, निम्न में से किस घटना के दौरान सूर्य और पृथ्वी के बीच दूरी सबसे अधिक होती है? तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए शीतकालीन उत्तरायण, option B parhelion, option B aphelion और ऑप्शन डी ग्रीष्मकालीन उत्तरायण। तो जो भी आपको लगता है राइट आंसर है वो आपको कमेंट के माध्यम से बता देना है और साथ ही आपको वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। अब चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस भर्ती की लेटेस्ट जानकारी के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको जो न्यूज कटिंग है वो दिखाने वाला हूँ और ये न्यूज कटिंग अभी आप वीडियो में देख पा रहे हो। यहाँ पर जो मेन हेडिंग है वो देख सकते हो, लॉकडाउन के बाद पाँच हज़ार दो सौ लेखपालों की भर्ती होगी। यानी कि अभी जो ऑल इंडिया के अंदर लॉकडाउन लागू है इसके एंड होते ही ये भर्ती आपकी शुरू हो जाएगी और आपको इसका ऑफिशियल notification देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको ये जानने के लिए उत्सुकता हो रही होगी कि जो आप न्यूज़ दिखा रहे हो ये कब की है। तो मैं आपको बता दूं, ये न्यूज़ आपकी 19 अप्रैल 2020 की है, यानी कि कल के हिंदुस्तान पेपर में ये न्यूज़ प्रकाशित की गई है और आप इसको डिजिटल यानी कि वेबसाइट के ऊपर भी चेक कर सकते हो। यहाँ पर इन्होंने आपको बताया कि ये भर्ती काफ़ी पहले से रुकी हुई है और अगर ये लॉकडाउन नहीं होता तो अब तक ये भर्ती जारी हो जाती और आप लोग इसमें अपना फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट भी कर लेते, क्योंकि इसके बारे में पहले ही अनाउंसमेंट कर दी गई थी कि जल्दी आपकी ये भर्ती होने वाली है। अब यहाँ पर दोस्तों जो जानकारी है वो तो आपके सामने डिस्प्ले पर दिखाई जा रही है, आप चाहे तो वीडियो को पोस्ट करके दी हुई सभी जानकारी को रीड कर सकते हो। बट जो सवाल आपके मन में है वो ये कि इसमें कौन लोग आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे और दूसरी इसमें आवेदन करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी। तो दोस्तों जो लेटेस्ट सोर्सेस है उनके अकॉर्डिंग इसमें आवेदन करने के लिए आपसे कम से कम बारहवीं पास की योग्यता मांगी जाएगी। और बात करें कि आपसे कौन सा कंप्यूटर सर्टिफिकेट मांगा जाएगा या फिर ट्रिपल सी एप्लीकेबल होगा या नहीं, तो मैं आपको बता दूं कि इसमें आपसे कंप्यूटर कोर्स भी मांगा जा सकता है। इसके बारे में मैं पूरा श्योर नहीं हूं, बट जितनी भी अन्य स्टेट के अंदर जो आपकी लेखपाल की भर्ती निकलती है उसमें आपसे ट्रिपल सी मांगा जाता है, यानी कि आपके पास कोई एक कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। अब चाहे आपने वो कंप्यूटर सर्टिफिकेट प्राइवेट इंस्टीट्यूट या फिर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से किया है, जो कि आपका कम से कम सिक्सटी डेज का तो होना ही चाहिए। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। बात करें एज लिमिट की, तो एज लिमिट इसमें आपसे मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम चालीस साल मांगी जाएगी। इसके अलावा गवर्नमेंट रूल्स के according S C S T candidate को पाँच साल की छूट और ओबीसी को तीन साल की छूट भी दी जाएगी। सैलरी भी यहाँ पर आपको एक अच्छी खासी दी जाएगी, जो कि आपको इन पोस्ट पर दी जाती है। जो शुरुआती सैलरी होती है वो आपकी पच्चीस हज़ार होती है और जो कि मैक्सिमम सेवेंटी नाइन थाउजेंड तक भी दी जाती है। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में मैं भी श्योर नहीं हूँ कि कितनी एप्लीकेशन फ़ीस आपसे ली जाएगी, इसलिए अगर आप थोड़ा वेट कर ले तो आपको ऑफिशियल notification आने के बाद जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है वो देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी आपकी इस भर्ती के बारे में लेटेस्ट और ऑफिशियल जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ Gyandev host यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के notification सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।